Hello everyone, welcome to the channel agricultural studies. मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज इस वीडियो के दौरान हम entomology सब्जेक्ट के course title management of beneficial insects में APICULTURE के ऊपर नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि है bee enemies and their management. अब जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी जिस तरह से क्रॉप्स के अंदर अलग-अलग तरह के पेस्ट और डिजीजेज लगती हैं। पेस्ट आप जानते हैं कोई भी ऐसी एनिमल या कोई भी ऐसा ऑर्गेनिज्म जो हमारी क्रॉप को डैमेज पहुंचाता है तो अब उसे हम पेस्ट कह देते हैं। तो सिमिलरली हम देख रहे हैं, आज हम बात करने वाले हैं बीज के अंदर बी के पेस्ट या बीज के एनिमीज़ के बारे में। अब एनिमीज़ या हम कहें जिन्हें शत्रु या हम कहें उनके दुश्मन, तो बीज एनिमीज़ क्या होते हैं, मतलब वो किस तरह से हमारे हनी प्रोडक्शन को इफेक्ट कर सकते हैं, उसके बारे में इस वीडियो के दौरान हम बात करने वाले हैं। अच्छा, जैसा कि मैंने बताया क्रॉप्स के अंदर पेस्ट और डिजीजेज लगती हैं, तो उसी तरह से हम देखते हैं बीज के अंदर भी डिजीजेज लगती हैं। तो बीज के अंदर अलग-अलग तरह की जो डिजीजेज लगती हैं उनके बारे में इस वीडियो से जो पहले का वीडियो था उसके अंदर हमने अच्छे से बात करी है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं मॉथ एनिमीज़ के बारे में। मॉथ एनिमीज़ जो हैं वो मेनली दो तरह से डिवाइड किए गए हैं। बहुत अलग-अलग तरह के मॉथ्स हैं जो कि एक तरह से एनिमी हैं बी के, या बी को परेशान करते हैं जो, है ना। तो इन BEE ENEMIES को दो तरह से डिवाइड किया गया है, जो कि है रॉबर्स और दूसरी तरह हम देख रहे हैं ब्रीडर्स। रॉबर्स नाम से समझ आ रहा है जो कि रॉबिंग करेंगे, यानी जो चोरी कर लेते हैं। क्या चोरी कर सकते हैं भाई हनी से, हनी बी से तो हनी ही चोरी किया जा सकता है ना। तो हम देखते हैं कि इसके अंदर हम देखते हैं ये जो रॉबर्स हैं वो enters in the hive at night and drinks up the honey, जो रात को बी हाइव के अंदर घुस जाते हैं और हनी बी को चुरा लेते हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ, इस तरह से ये जो रॉबर्स हैं इसके अंदर बेस्ट एग्जांपल की अगर हम बात करें तो वो है डेथ्स हेड हॉक मॉथ। अब इसका नाम डेथ्स हेड क्यों रखा गया है, क्योंकि हम देखते हैं इसके जो थोरेक्स पार्ट है उसके ऊपर डेथ हेड सा मार्क दिखाई देता है जो सिमिलर होता है डेथ हेड, हेड के, है ना। तो नेचुरली इस तरह से इस वजह से इसका नाम रखा गया है डेथ्स हेड हॉक मॉथ। और इसका जो साइंटिफिक नेम है या हम इसका जूलॉजिकल नेम देखें तो वो है एक्रोन्शिया स्टाइक्स, है ना। तो इस तरह से ये जो रॉबर या हम कह सकते हैं ये हॉक मॉथ है, ये जो है रात को हाइव के अंदर घुस जाता है और हनी चुरा लेता है। आ गई आपको ये बात समझ में। दूसरी तरफ जो कैटेगरी की अगर हम बात करें तो वो है ब्रीडर्स। अब इसमें भी नाम से समझ आता है, जो कि ब्रीडिंग करेंगे यानी कि अपनी एग लेइंग कर देंगे। तो इसके अंदर दो बेस्ट एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो वो है ग्रेटर वैक्स मॉथ और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं लेसर वैक्स मॉथ।
अब ग्रेटर और लेसर का मतलब ये है कि एक जो है साइज़ में बड़ा है और दूसरी तरफ जो साइज़ में छोटा मॉथ है, है ना। अब इनकी अगर साइंटिफिक नेम की अगर हम बात करें तो वो है गैलेरिया मेलोनेला, और वहीं हम ग्रेस, लेसर वैक्स मॉथ के बारे में बात करें साइंटिफिक नेम की तो वो है एक्रोइया ग्रिसेला। ओके, क्लियर है आपको ये बात। तो ये जो है इसकी साइंटिफिक नेम है। वैक्स मॉथ नाम से आ रहा है, इसका मतलब ये वैक्स जो होगा कॉम्ब के अंदर उसको डैमेज पहुंचाएगा। कैसे, तो देखिए both of these moth lay eggs in the comb. Comb जो है उसके अंदर अगर कहीं क्रैक्स हैं, दरारें वगैरह हैं, तो उसके अंदर हम देखते हैं इसकी जो फीमेल मॉथ है वो घुस जाएगी और वहाँ अपने एग ले करेगी। एग ले करेगी तो उसमें से हैचिंग होगी तो क्या बाहर आएंगे, तो हम देख रहे हैं लार्वा बाहर आएंगे, है ना। तो हम देखते हैं both lay eggs in the comb and the larva burrow through wax. अब ये जो लार्वा है वो कॉम्ब के अंदर, वैक्स के अंदर आगे से आगे, आगे से आगे ग्रोथ करता जाएगा, बढ़ता जाएगा और कुल मिला के उसकी कॉम्ब के वैक्स को ईट करेगा। ऑल्सो फीडिंग द पॉलन, यानी कि हम देखते हैं ये कहीं ना कहीं पॉलन्स वगैरह जो होते हैं उसको भी ईट करता है इसका लार्वा। समझ आ रही है आपको ये बात। And reducing the combs into the masses of web, और हम देखते हैं कि इस तरह से ये जो डैमेज पहुंचाते हुए कॉम्ब को एक तरह से वेब यानी कि जाल नुमा हालत के अंदर छोड़ देता है। तो उसके ऊपर हम देखते, इसका अगर अटैक होगा तो हम देखेंगे कॉम्ब के ऊपर काफ़ी सारे जाले वगैरह जो होंगे वो देखे जाएंगे, क्योंकि हम इसकी जो प्यूपा स्टेज देखते हैं उसके अंदर वो अपना जो कोकून वगैरह बनाता है, तो उस दौरान वो सिल्क जो ये थ्रेड्स वगैरह हैं इसकी वजह से हम देख रहे हैं कहीं ना कहीं पूरे जो कॉम्ब है उसको किस तरह से कन्वर्ट कर देगा, तो वेब मासेस के अंदर बदल के रख देगा। तो कहने का मतलब कॉम्ब की क्वालिटी ख़राब हो जाएगी और इस तरह से ये दुश्मन है एक तरह से किसका, हनी बीज का। आइए आपको इस बात समझ में। तो इस तरह से हम ना, हमने अच्छे से जाना मॉथ एनिमीज़ के बारे में। ओके, तो चलिए अब नेक्स्ट बी एनिमी के बारे में बात करते हैं जो कि है बीटल्स। अब जो बीटल्स हैं इन्हें भी दो तरह से डिवाइड किया जा सकता है, रॉबर और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं ब्रीडर्स, है ना। तो देखिए these there are those beetles that enters the bee hive to steal honey, जो हनी स्टील करने के लिए यानी चोरी करने के लिए जा रहे हैं तो जिन्हें हम कह रहे हैं रॉबर्स, और वहीं हम देख रहे हैं and those that do so to breed, जो ब्रीडिंग के लिए जा रहे हैं उन्हें हम ब्रीडर्स कह रहे हैं, है ना। तो इनकी अगर बेस्ट एग्जांपल्स की अगर हम बात करें तो रॉबर्स के अंदर एग्जांपल जो है वो है टेनेब्रियोनॉइड बीटल। अभी जो टेनेब्रियोनॉइड बीटल है एक तरह से रॉबर जो है उसके साइंटिफिक नेम की बात करें तो वो है प्लेटिबोलियम एल्वेरियम। प्लेटिबोलियम एल्वेरियम जो है इसका टेनेब्रियोनॉइड बीटल का नाम है। और वहीं हम बात करें अफ्रीकन स्मॉल हाइव बीटल तो इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है एथीना ट्यूमिडा।
एथीना ट्यूमिडा नाम का ये जो बीटल है वो कहीं ना कहीं ब्रीडिंग करता है किसके अंदर, बी हाइव के अंदर, तो उसको डैमेज पहुंचाता है। तो काफ़ी खतरनाक है ये स्मॉल हाइव बीटल। ओके, और अब इसके MANAGEMENT की बात करें तो the use of paradichlorobenzene in the stored comb, जो स्टोर्ड कॉम्स वगैरह हैं उसके अंदर अगर हम पैराडाइक्लोरोबेंजीन का इस्तेमाल करें तो क्या होगा, gives protection against the moth and the hive beetle, यानी कि मॉथ और हाइव बीटल्स दोनों से प्रोटेक्शन पहुंचा सकता है। पिछले साइड में हमने MANAGEMENT के बारे में बात नहीं करी है ना, क्यों? क्योंकि मैं यहाँ आपको बताना चाह रहा था कि बीटल्स और मॉथ दोनों का ही MANAGEMENT जो है कहीं ना कहीं पैराडाइक्लोरोबेंजीन इस, इस केमिकल से किया जा सकता है। और पिछले स्लाइड में जो हमने मॉथ के बारे में जाना था कि क्रैक्स वगैरह से हम देखते हैं फीमेल मॉथ जो है वो एंटर हो जाती है कॉम में, तो अगर उस क्रैक्स वगैरह को फुलफिल्ड रखें हम तो भी उसका एक MANAGEMENT प्रैक्टिस कही जा सकती है वो। और साथ में अगर बी की कॉलोनी स्ट्रांग है तो हम देखेंगे इस तरह की जो मॉथ बीटल वगैरह हैं वो एंटर ही नहीं हो पाएंगे, है ना। तो कहने का मतलब बी हाइव की स्ट्रेंथ जो है वो अच्छी होनी चाहिए। तो इस तरह से हमने जाना इनके MANAGEMENT के बारे में, किन किन के, मॉथ एंड बीटल्स के बारे में। ओके, तो चलिए अब नेक्स्ट बी एनिमी के बारे में बात करते हैं जो कि है वेस्प। अब वेस्प काफ़ी इंपॉर्टेंट एनिमी है, है ना। वेस्प को हमारे लोकल एरिया में हम लोग टांटिया कहते हैं, तो आप लोग न जाने क्या कहते होंगे, बट वेस्प जो है एक तरह से बी प्रेडेटरी वेस्प है। अब ये बी प्रेडेटरी, प्रेडेटरी यानी एक तरह से प्रेडेटर है। प्रेडेटर आप सीधा समझ सकते हैं जो कि अपने प्रे को सीधा पकड़ के खा जाते हैं, है ना। तो कहने का मतलब ये बहुत ज़्यादा डैमेजिंग है किसके लिए, बीज के लिए। कैसे, तो आप देखिए वेस्पा ओरिएंटलिस। अच्छा, ये अलग अलग तरह की हमने स्पीसीज लिखी हैं किसकी, वेस्पा की। वेस्पा यानी वेस्प, है ना। तो वेस्पा की अलग अलग स्पीसीज हैं जैसे कि Vespa orientalis, Vespa auraria, Vespa mandarinia और वेस्पा ट्रॉपिका। तो इस तरह से वेरियस टाइप ऑफ स्पीसीज जो हैं वो कहीं ना कहीं डैमेज पहुंचाती हैं बीज को, बीज की एनिमी है। किस तरह से एनिमी है तो देखिए, they catch bees from the blossoms, यानी कि बेचारी वो फूल के ऊपर अपने नेक्टर्स वगैरह कलेक्ट कर रही हूँ, उस वक्त ये कहीं ना कहीं ये जो, अ, वेस्प हैं वो उनको पकड़ लेते हैं और कहीं ना कहीं ख़त्म करते हैं। तो इस तरह से ये इस तरह से कैच करते हैं उन्हें। और even from they from inside their hives, कहीं ना कहीं इनकी हाइव्स में से भी कभी-कभी पकड़ के उन्हें ख़त्म कर देते हैं। Sometime finishing off the entire colony, और कभी-कभी तो पूरी कॉलोनी को ही ख़त्म कर देते हैं। अब ये अकेला वेस्प पूरी कॉलोनी को ख़त्म नहीं करेगा। वास्तव में हम देखते हैं इनका जो अटैक है वेस्प का वो दो फेजेस में देखा जाएगा। पहली फेज़ जिसे हम कह सकते हैं हंटिंग फेज़, और दूसरी फेज़ जिसे हम कह रहे हैं स्लॉटरिंग फेज़। अब हंटिंग फेज़ में क्या है, एक तरह से समझिए कि जैसा कि मैंने आपको बताया इंडिविजुअल वेस्प है वो कहीं ना कहीं कुछ बीज को ख़त्म कर रहा है, तो वो एक तरह से हंटिंग फेज़ है। लेकिन अगर ग्रुप ऑफ वेस्प हैं, जैसे कि मान लीजिए 10 से 12 तक हम देख रहे हैं कोई वेस्प है, वो एक साथ अगर अटैक कर देते हैं किसके ऊपर, पूरी बी हाइव के ऊपर, तो वो जल्द, जल्दी से जल्दी ख़त्म करने लगेंगे, फाइट करेंगे किसके साथ, तो डिफेंडर बीज के साथ, है ना, आप भी जानते हैं बीज के अंदर सारा काम बटा हुआ होता है, तो वो डिफेंड करने के लिए जो बीज हैं उनसे लड़ेंगे और उनको अगर ख़त्म कर देंगे तो फिर तो सारा का सारा बी हाइव उनका, है ना। तो कहने का मतलब ये लुटेरे हैं एक तरह से वेस्प, है ना। ये एक साथ स्लॉटरिंग फेज के अंदर बहुत ग्रुप के अंदर एक साथ बी हाइव पे अटैक करते हैं और फिर साथ में हम देखते हैं कहीं ना कहीं पूरी बी हाइव को ख़त्म कर सकते हैं, तो एंटायर कॉलोनी को ख़त्म कर सकते हैं। तो कहने का मतलब अगर इन दो फेजेस के बारे में आप और अच्छे से पढ़ना चाहें तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ अवेलेबल है ही, आप आराम से डाउनलोड करके उसे पढ़ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट लाइन की अगर हम बात करें तो they are generally seasonal problem, है ना, यानी एक पर्टिकुलर सीजन के अंदर इनकी ग्रोथ बहुत देखी जाती है। एंड रीचेज ऑन पीक, कब सबसे ज़्यादा देखी जाती है? तो during monsoon and autumn, monsoon और ऑटम में इसकी ग्रोथ सबसे ज़्यादा देखी जाती है, पर्टिकुलर जू, जुलाई और अक्टूबर के टाइम पे, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ इस तरह से इनका अटैक सबसे ज़्यादा देखा जा सकता है इस टाइम पे। Destroying their nest by burning an insecticide can be their management, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इनका MANAGEMENT करना है तो इनके छतों, मतलब इनके जो नेस्ट हैं किनके, वेस्प के, उन्हें ढूंढ ढूंढ के ख़त्म करना चाहिए। अगर आपने कहीं एक वेस्प देख लिया, आपकी एपियरी है, मतलब आप चाहते हैं आपकी बी हाइव को मेंटेन करे रखना, अगर आप किसी वेस्प को देख लेते हैं तो आप पीछा करिए उसका कि वो किस जगह जाके बैठता है। बहुत टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा ये प्रोसेस, लेकिन बहुत इफेक्टिव हो सकता है। अगर आपने उसके नेस्ट का पता लगा दिया तो आप उसके एग्स वगैरह को, उसकी फीमेल्स वगैरह को सबको ख़त्म कर सकते हैं, जो कि काफ़ी हेल्पफुल रहेगा हमारी बी हाइव्स के लिए। ओके, तो इस तरह से हमने देखा इसका MANAGEMENT और ये हमने जाना वेस्प के बारे में। ओके, तो चलिए फटाफट से नेक्स्ट बी एनिमी के बारे में बात कर लेते हैं जो कि है एंट्स। एंट्स यानी चींटियाँ। चींटियाँ कैसे दिक्कत वाली हैं तो देखिए several ants come and take away honey, मतलब आती हैं और हनी ले जाती हैं, या पॉलेंस ले जाती हैं, या ब्रूड्स ले जाती हैं, या डेड बॉडीज़ और रेजिड्यू वगैरह जो है, है ना, तो वो उठा के ले जाती हैं। तो मर्जी है जो उठा के ले जाती हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि ये इस तरह से प्रॉब्लमेटिक हैं किन के लिए, हनी बीज के लिए। और हम देखें इनकी कौन कौन सी स्पीसीज स्पेसिफिकली जो दिक्कत वाली हैं, तो उसके अंदर देखें हम कारपेंटर एंट। अभी जो कारपेंटर एंट है इसका साइंटिफिक नेम है कॉम्पोनोटस कॉम्प्रेसस, है ना, ये जो है इसका साइंटिफिक नेम है। वहीं हम बात करें small head household ant, लाल कलर की चींटी जो है ये डोराइलस लेबिएटस, डोराइलस लेबिएटस इसका साइंटिफिक नेम है। वहीं और दो स्पीसीज जो कि इंपॉर्टेंट है वो है मोनोरियम इंडिकम और मोनोरियम डिस्ट्रक्टर, है ना, डिस्ट्रक्टर। तो ये जो बी की स्पीसीज हैं पर्टिकुलरली प्रॉब्लमेटिक है किन के लिए, बीज के लिए या बीज के एनिमीज हैं। और भी कई स्पीसीज होती हैं लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। ओके, और अगर हम बात करें ants can be controlled by destroying ant nest, मतलब कोई भी किसी भी एनिमी को ख़त्म करना है तो एनिमी का घर ही उड़ा दो, है ना, यानी उसका एंट की जो नेस्ट है वो कहीं ना कहीं बी हाइव्स के पास आसपास ना हो। और हम देख रहे हैं in apiaries the legs should be wrapped with Tapes soaked in corrosive sublimate a good ant repellent. क्या बोल गए ये कि देखिए एपी इन apiaries the legs, legs किसके बारे में, बी हाइव्स के जो लेग्स होते हैं, है ना, हमने commercial method of beekeeping अच्छे से समझ रखा है एक वीडियो के अंदर। अगर इनकेस आपने वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो उसके अंदर हमने बात करी थी जो बी हाइव्स की जो लेग्स हैं उनके ऊपर हम यहाँ कह रहे हैं रैपिंग हो या एक तरह से टेपिंग होनी चाहिए कोरोसिव सब्लिमेट की। ऐसा कंपाउंड, ऐसा उसके अंदर प्रोडक्ट लगा दें हम टेप के रूप में जिससे चींटियाँ दूर जाएं। तो अब चींटियाँ उसके लेग्स से ही तो ऊपर चढ़ती हैं, अगर लेग्स में ही हमने इस तरह का कुछ लगा रखा है, रिपेलेंट लगा रखा है एंट का, तो इस तरह से हम बचाव कर सकते हैं एंट से। किसका? बीज का। ओके, तो इस तरह से हमने देखा एंट्स के बारे में। तो चलिए अब नेक्स्ट बी एनिमी के बारे में बात करते हैं जो कि है माइट्स, या हम कहें Parasitic mites. पैरासाइट जो आप जानते हैं किसी पर्टिकुलर होस्ट के ऊपर रहते हैं और उससे उसका अपना न्यूट्रिशन ले लेते हैं, और न्यूट्रिशन ले लेते हैं तो कहीं ना कहीं उसे डैमेज पहुंचाते हैं। तो कहने का मतलब ये जो पैरासाइटिक माइट हैं ये इनका होस्ट अब कौन है? हमारी हनी बीज। तो इन पैरासाइटिक माइट्स को हम दो तरह से डिवाइड कर सकते हैं, जो कि हैं एक्टोपैरासाइट्स और दूसरी तरफ हैं endoparasitic mite. Ectoparasitic mite नाम से ही समझ आ रहा है, जो बॉडी के बाहर रहकर कहीं ना कहीं उसमें से अपना न्यूट्रिशन लेंगी। Endoparasitic mites जो कहीं ना कहीं बॉडी के अंदर घुस जाएंगी और अपना न्यूट्रिशन खींचेंगी। अब एंडोपैरासाइट्स के बारे में हमने पिछले वीडियो में ही बात कर ली थी, जो कि थी ट्रैकियल माइट। ट्रैकियल माइट यानी जो ट्रैकिया से अंदर एंटर करती है और हीमोलिम्फ को ख़त्म करने लगती है, किसके? हनी बी के। तो उस डिजीज़ को हमने कहा था एकेराइन डिजीज़, और इस ट्रैकियल माइट का साइंटिफिक नेम था एकेरेपिस वुडी, है ना। तो इस तरह से हमने पिछले वीडियो में इसके बारे में बात की थी। आज अभी हम जो हमारा फोकस है वो है ectoparasitic mites के ऊपर, जिसके अंदर दो मेन माइट्स हैं जिनके अंदर हम देख रहे हैं वेरोआ माइट्स और दूसरी तरफ ब्रूड माइट। अभी जो ब्रूड माइट है उसका साइंटिफिक नेम है ट्रोपी ट्रोपिलाइलेप्स क्लियरियाई, है ना। और वहीं हम देख रहे हैं वेरोआ माइट्स जो हैं इसकी दो स्पीसीज हैं, वेरोआ जैकबसोनी और वेरोआ डिस्ट्रक्टर। अब इसकी दो स्पीसीज हैं तो इनका अटैक वास्तव में अलग अलग स्पीसीज पे ज़्यादा देखा जाता है। जैसे कि इसका अटैक जो है वो कहीं ना कहीं एपिस सेरेना इंडिका पे ज़्यादा है और इसका अटैक एपिस मेलीफेरा पे ज़्यादा है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं ये माइट्स जो हैं डैमेजिंग है। कैसे डैमेजिंग है? तो ultimately weakens the honey bee. Honey bees को कमज़ोर कर देंगे भाई, क्योंकि उसका न्यूट्रिशन खींचती हैं ये उसके ऊपर रह के। और हम देखें if more than one parasitic female attacks the brood decay अटैक्स, यहाँ कॉमा होना चाहिए, ब्रूड डिके और अडल्ट डिफॉर्मेशन अकर्स। मतलब हम देख रहे हैं अगर एक से ज़्यादा पैरासाइटिक माइट है तो ब्रूड्स भी डैमेज हो जाते हैं और कहीं ना कहीं हम देखते हैं एडल्ट्स भी डिफॉर्मेट हो जाते हैं, यानी एडल्ट्स का पूरी तरह से डेवलपमेंट नहीं हो पाता बॉडी का, है ना। और हम देख रहे हैं कि ब्रूड्स डिके के अंदर तो यहाँ बाल्ड ब्रूड स्टेज देखी जा सकती है, मतलब कैपिंग भी अच्छे से नहीं हो पाती किसकी, हम देख रहे हैं बी हाइव में उसकी ब्रूड्स की। तो कहने का मतलब ये हुआ इस तरह से इसका अटैक या डैमेज देखा जाता है। Management की अगर हम बात करें तो उसके अंदर केमिकल Management पे ज़्यादा फोकस किया जाता है और उसके अंदर हम देखते हैं वेरियस टाइप ऑफ केमिकल्स होते हैं, जैसे कि हम देखें lactic acid, oxalic acid, formic acid, thymol. तो इस तरह के अलग अलग जो केमिकल्स हैं उनकी पर्टिकुलर डोज होती हैं, उनका इस्तेमाल करके इनका कंट्रोल किया जा सकता है। उनके बारे में मैंने यहाँ लिखा नहीं है क्योंकि आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो पीडीएफ अवेलेबल है उससे उस डाटा को सीधा सीधा अपने रिकॉर्ड कर सकते हैं या लिख सकते हैं, नोट कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने जाना Parasitic Mites के बारे में। ओके, तो चलिए नेक्स्ट बी एनिमी के बारे में बात करते हैं जो कि है बर्ड्स, पक्षी। कौन से पक्षी? तो हम देखते हैं किंग क्रो। किंग क्रो कौवा, है ना। तो कौवे का साइंटिफिक नेम आप जानते होंगे ड्राइक्रुकस मैक्रोसर्कस। अब ये भी पर्टिकुलर जो हम देख रहे हैं पक्षी है या हम कह रहे हैं कौवा जो है वो कहीं ना कहीं बी एनिमी है, क्योंकि it visits the apiary on cloudy days and prey upon them. Cloudy days वगैरह के अंदर बी हाइव्स के पास आते हैं और ये कहीं ना कहीं बीज को सीधा सीधा प्रे करते हैं, यानी उन्हें खा जाते हैं। कहने का मतलब ये हुआ इस तरह से ये उनके लिए डैमेजिंग है। और हम देखें the bee eater, bee eater जिसका साइंटिफिक नेम है मैरोप्स ओरिएंटेलिस, ये जो है साइट सिट्स हम देख रहे हैं sits on the sites on the trees और वायर्स, पेड़ों वगैरह पे या आसपास कहीं ना कहीं एपियरी के बैठे रहते हैं एंड किल द बीज, कहीं ना कहीं बीज को किल करते हैं। तो कहने का मतलब दो नाम इस स्लाइड के ऊपर इंपॉर्टेंट है, किंग क्रो और दूसरा हम देख रहे हैं बी ईटर। एक चीज़ और लिखी गई है, since both these birds helps in keeping down insects population, कहीं ना कहीं ये हेल्पफुल है इंसेक्ट्स की पॉपुलेशन को कम करे रखने में। No large scale measure against them can be recommended, कोई लार्ज स्केल का एक्शन हम नहीं रिकमेंड करते हैं इसके लिए कि इन दोनों को ख़त्म कर दिया जाए, है ना। तो हमारे लिए हनी इंपॉर्टेंट है तो कहीं ना कहीं हमारा इकोसिस्टम भी इंपॉर्टेंट है, है ना। तो उसके अंदर इंसेक्ट्स को कंट्रोल करते हैं ये दोनों कहीं ना कहीं आ, हमारे बर्ड्स। तो एक तरह से ये बीज के लिए तो हम एनिमीज़ हैं, पर कहीं ना कहीं फ़ायदेमंद भी हैं इंसेक्ट्स की पॉपुलेशन को कंट्रोल रखने में। तो कोई बड़ा लार्ज स्केल का मेजर जो कंट्रोल जो है इसके लिए नहीं रिकमेंड किया जाता। ओके, तो इस तरह से हमने जाना बर्ड्स के बारे में।
तो एट लास्ट फटाफट से बात कर लेते हैं मैमल्स के बारे में। अब मैमल्स के नाम पे Winnie-the-Pooh bear, बेयर है ना, जिसके हाथ में हनी होता है। तो कहने का मतलब ये जो बेयर यानी भालू हैं बहुत ज़्यादा डैमेजिंग है किसके लिए, बी हाइव्स के लिए। तो कैसे, तो देखिए honey bees are often attacked by different animals such as bear. बहुत सारे अलग अलग एनिमीज से जो है हमारी हनी बीज जो हैं वो कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं डैमेज, देखी जाती, डैमेज पहुंचाई जाती हैं, है ना। तो और बियर के बारे में बात करें तो bear are by far the most honey, bee honey loving wild animals. हम देखते हैं कि जंगल में कहीं ना कहीं देखते हैं हम इस तरह से ये हनी जो है वो चुराते हैं या कह सकते हैं ख़त्म कर देते हैं बी हाइव्स को। They flat out and destroy hives in minutes. कुछ ही मिनटों में बहुत जल्दी से ख़त्म कर सकते हैं बी हाइव्स को और वो हनी कलेक्ट कर सकते हैं वहाँ से। इसका प्रोटेक्शन कैसे किया जा सकता है? एक तो अगर एपियरी है जंगल के आसपास बनाई ही ना जाए, है ना, और बनाई जा रही है तो इलेक्ट्रिक फेंसिंग हो उसके चारों तरफ, यानी कि बाड़बंदी हो, इलेक्ट्रिक झटके हों उसमें ताकि भालू आए तो उस झटका खा के वहीं रुक जाए। तो कहने का मतलब ये हुआ, इस तरह से हमने देखा मैमल्स के अंदर जो कि कहीं ना कहीं बी एनिमी के रूप में देखे जाते हैं। साथ में लिजार्ड्स, टॉड्स, फ्रॉग, ये भी एक तरह से बी के एनिमीज़ ही हैं, लेकिन इसके अंदर ज़्यादा स्पेसिफिकली कुछ डाटा इंपॉर्टेंट नहीं होता, तो इसलिए मैंने उनको बोर्ड्स वगैरह के ऊपर मेंशन नहीं किया। ओके, तो ये था हमारा आज का वीडियो, और हमेशा की तरह इस वीडियो के अंदर मैंने आपको जो कुछ भी एक्सप्लेन किया उसकी एक पीडीएफ फॉर्म नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है ही, आप उसे डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। साथ में आपको मैं बताना चाहूँगा APICULTURE के ऊपर ये हमारा फोर्थ वीडियो था, क्योंकि इसके इससे पहले मैं BEEKEEPING के ऊपर काफ़ी और मतलब तीन वीडियोस और बना चुका हूँ, जिसके अंदर हमने बी स्पीसीज, बी हिस्ट्री और साथ में बी बायोलॉजी को जाना था, कमर्शियल मेथड्स, साथ में अलग-अलग तरह के इक्विपमेंट्स जो यूज़ होते हैं BEEKEEPING में उनको भी सेकंड वीडियो में जाना था। थर्ड वीडियो में हमने बी डिजीजेस को जाना था और आज चौथे वीडियो के अंदर हमने जाना BEE ENEMIES के बारे में, है ना। इस वीडियो का नेक्स्ट वीडियो जो होगा उसके अंदर हम बी पाश्चुरेज या बी फॉरेज जिसको हम कहते हैं बी फॉरेजिंग वगैरह जो है उसके बारे में अच्छे से बात करने वाले हैं। इस वीडियो से पहले का वीडियो और इस वीडियो के बाद का वीडियो, उन दोनों का ही लिंक अभी इस वीडियो के एंड होने पर आपके सामने आ जाएगा, आप उस पर क्लिक करके उन वीडियोस को चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो का लिंक तब आएगा जब आप इस वीडियो को एक हफ्ते बाद देख रहे हैं, है ना। और साथ में आपको बताना चाहूँगा, अगर आप जनरल agriculture की नॉलेज और क्वेश्चन आंसर्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। और इसी तरह के वीडियोस के लिए जुड़े रहिएगा agricultural studies से।